हे फ्रेंड्स, वेलकम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की रीडिंग में हम चेक कर रहे हैं ईश्वर आपको अर्जेंटली अभी इसी वक्त क्या कहना चाहते हैं। रीडिंग टाइमलेस है फ्रेंड्स, जब भी देखेंगे ना तभी रेजोनेट करेगी। एंड जितनी रेजोनेट करे ना उतनी रख लें एंड बची हुई को जाने दें, क्योंकि जनरल और कलेक्टिव भी होती है, ठीक है। तो हमने तीन कार्ड्स निकाल लिए हैं, चेक करते हैं ईश्वर आपको क्या कहना चाहते हैं। पहली ब्यूटीफुल सी एनर्जी आई है फ्रेंडलीनेस। टू नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है, कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो की एनर्जी है। ईश्वर आपको कहना चाहते हैं कि सबके साथ अच्छे से बना कर रखें, ठीक है। आप सबको अपने जैसा नहीं बना सकते, सब लोग डिफरेंट होते हैं, सब लोगों का बात करने का तरीका अलग होता है, इंटेंशंस अलग होती हैं, लेकिन लोगों के साथ अननेसेसरीली आर्ग्यूमेंट्स में ना फंसें। आप हर एक को बदल नहीं सकते, हर एक को रियल डेफिनेशन ऑफ लिविंग या फिर अपने अकॉर्डिंग जीना नहीं सिखा सकते। हर एक का अपना नज़रिया है जीने का, आगे बढ़ने का, आप हर एक को चेंज नहीं कर सकते। तो जो जैसा है उसको वैसे ही एक्सेप्ट करें और सबके साथ अच्छी कंपेटेबिलिटी बनाकर रखें। नेक्स्ट कार्ड है मैच्योरिटी। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन की एनर्जी है यहाँ पर। एंड फोर नंबर आप लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है, थ्री नंबर इम्पॉर्टेंट हो सकता है। डिवाइन आपको कहना चाहती है फ्रेंड्स कि अपने जीवन के सभी एस्पेक्ट्स में आपको मैच्योरली एक्ट करना है, मैच्योरली डिसीजंस लेने हैं, मैच्योरली बातें करनी हैं, हर राह में मैच्योरली आगे बढ़ना है, मैच्योर वे से एवरीथिंग हैंडल करनी है, सो दैट आप लोगों की लाइफ में आगे इम्प्रूवमेंट हो। इमेच्योर बिहेवियर आपका बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और अगर आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो तो आपको प्रैक्टिकल होने की ज़रूरत है, और अगर आप बहुत प्रैक्टिकल हो तो आपको थोड़ी सी अपने मन की, अपने दिल की सुनने की भी ज़रूरत है। एंड लास्ट कार्ड आया है एग्जॉशन। अगर आप बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टेड रहते हो, नाइन नंबर इम्पॉर्टेंट हो सकता है, एरीज, लियो, सजिटेरियस इम्पॉर्टेंट हो सकता है। आपका दीन दुनिया से भरोसा उठ गया है, लव लाइफ से, रिलेशनशिप से भरोसा उठ गया है, आपको नहीं अच्छा लगता किसी से भी बात करना, आप बहुत सारा टाइम अकेले ही स्पेंड करते हो और एग्जॉस्ट होते रहते हो, तो उस एनर्जी से बाहर निकलो, उस नेगेटिव एनर्जी से बाहर निकलो। अपने करियर में कुछ नया स्टार्ट करो, कुछ नए दोस्त बनाओ, उनके साथ अपनी एक नई लाइफ स्टार्ट करो और लाइफ को जीना शुरू करो, राइट। ऐसी एनर्जीज यहाँ पर हैं। करियर के भी आपसे कार्ड अच्छा है। नेक्स्ट थ्री टू फोर मंथ्स में करियर में आपके ग्रोथ होती हुई दिखाई देती है, ठीक है। लव लाइफ एंड रिलेशनशिप के हिसाब से कार्ड अच्छा है। टू ऑफ कप्स है। नेक्स्ट टू मंथ्स में आप लोगों की लव लाइफ एंड रिलेशनशिप में सुधार होता हुआ दिखाई देता है, चीज़ें ग्रो होती हुई दिखाई देती हैं।
एंड उसके लिए आपको क्या करना है दोनों ही कंडीशन में। और एग्जॉशन कार्ड बताता है कि आपने इतना स्ट्रेस ले रखा है जिसकी वजह से आप डिप्रेशन या फिर एंग्जाइटी को फेस कर रहे हैं, ठीक है। आपका खुद को सजने संवरने का मन नहीं करता, अकेले कहीं बंद करके बैठे हैं, अकेले रोते रहते हैं या अकेले बहुत कुछ सोचते रहते हैं, तो उस एनर्जी से आपको बाहर निकलना है। बाहर निकलिए बंद दरवाज़ों से, खुली हवा में, नेचर में सांस लीजिए, मेच्योरली लाइफ के हर एस्पेक्ट को हैंडल कीजिए। डेफिनेटली डिवाइन रेडी है आपको एक नई ज़िंदगी, एक नई शुरुआत देने के लिए, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, नई शुरुआत का मतलब ये नहीं होता कि पुराने रिश्ते टूटेंगे या कोई नया पर्सन आएगा। पुरानी चीज़ों में भी सुधार तभी होता है जब आप खुद में सुधार करें। अगर एग्जॉस्टेड रहेंगे तो ना खुद में सुधार कर पाएंगे और ना ही किसी भी चीज़ में या किसी भी रिश्ते में, ठीक है। और अपनी हेल्थ को ठीक करने का ज़िम्मा आपका खुद का है। तो नेचर वॉक कीजिए, नए नए फ्रेंड्स बनाइए, नए नए लोगों से मिलिए जुलिए, हाय हेलो कीजिए, दुनिया को पहचानिए। एंड uh, काम में कुछ नया स्टार्ट करना चाहते हैं तो डेफिनेटली कीजिए, अच्छा टाइम है। और एग्जॉशन से बाहर निकलने का भी अच्छा टाइम है। तो ये थे डिवाइन के मैसेजेस जो आपके लिए हैं। I don't know आपसे कितने रेजोनेट किए हैं, अगर किए हैं तो please mention it in the comment box. Thank you so much for watching. May God bless you.